इस वीडियो में आज हम बात करेंगे NPS के प्री मैच्योर EXIT के बारे में। जब आप एक सरकारी सेक्टर में हो, यानी कि जो आपकी जॉब है वो गवर्नमेंट सेक्टर में हो, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो या आपकी स्टेट गवर्नमेंट हो, तो स्टेट गवर्नमेंट में आपकी अगर जॉब है उस केस में अगर आप EXIT करते हैं बिफोर सिक्सटी ईयर्स और सुपर एनुएशन, यानी कि आप जो रिटायरमेंट की एज है साठ साल, उससे पहले ही NPS से EXIT करना चाहते हैं, तो उस केस में आपको प्री मैच्योर EXIT माना जाता है। इस केस में अगर आप जो NPS से EXIT करेंगे तो उस केस में अगर आपका NPS कॉर्पस, यानी कि जो भी आपकी फंड की वैल्यू, जितना भी आपने कंट्रीब्यूशन करा प्लस सरकार ने जो कंट्रीब्यूशन करा उसकी जो वैल्यू है फंड की आपके NPS कॉर्पस की, अगर दो लाख पचास हज़ार के बराबर या उससे कम होती है तो उस केस में आप जो कॉर्पस है वो हंड्रेड परसेंट तक विड्रॉ कर सकते हैं, यानी कि वो आपके खाते में आ जाएगा, उसे एक तरह से आप निकासी कर सकते हैं। लेकिन ये जो निकासी होती है वो टैक्सेबल होती है, तो जो भी आपकी इनकम है उसके हिसाब से इसमें टैक्स पड़ता है। तो इस तरह से आप ढाई लाख तक जो पैसा है वो आप निकाल सकते हैं, उसमें आपको अलग से कोई भी एन्युटी लेने की ज़रूरत नहीं है। दूसरे केस में अगर आप बात करें जो आपका NPS कॉर्पस है उसकी वैल्यू यदि दो लाख पचास हज़ार से ज़्यादा है तो उस केस में आपको दो तरीके की कंडीशन मेट करनी होती है। सबसे पहले कि जो भी आपका 80 प्रतिशत आपका NPS कॉर्पस का हिस्सा है उसको आपको एन्युटी परचेज करनी होगी, यानी कि वो अमाउंट आपको एन्युटी परचेज करने के लिए इन्वेस्ट करना होगा, जिससे कि आपको हर महीने एक तयशुदा पेंशन मिल पाए। ये जो कॉर्पस होता है वो कुछ जो NPS के ट्रस्ट द्वारा अप्रूव इंश्योरेंस कंपनी है वो इसे आपको पेंशन प्लान देती है और वो कंपनी द्वारा गारंटेड होता है लाइफ लॉन्ग। तो वो आपको 80 प्रतिशत का जो हिस्सा है उससे वो खरीदना है, वो मैंडेटरी है। और जो बाकी 20 परसेंट बचा हुआ हिस्सा है वो आप निकाल सकते हैं, यानी कि उसको अपने अकाउंट में ले सकते हैं। लेकिन ये जो पोर्शन जो 20 प्रतिशत है वो टैक्सेबल होता है। अगर आप चाहें तो पूरे अमाउंट का भी एन्युटी ले सकते हैं, लेकिन 80 प्रतिशत की तो कम से कम आपको लेनी ही होती है। ये नियम है आपका NPS से EXIT करने के लिए। तीसरी कंडीशन आती है कि अगर आप चाहें तो NPS में कंटिन्यू रहना चाहते हैं तो उस केस में आप जो आपका गवर्नमेंट सेक्टर से जो आपका प्लान है उसको शिफ्ट कराएंगे आप ऑल इंडिया सिटीजन मॉडल पर। तो इसमें अगर आप शिफ्ट कर लें तो इसमें नॉर्मल आपका NPS कॉर्पस जो भी रहेगा प्लस आप हर साल कुछ उसमें डालते जाएंगे। तो इस तरह से आप NPS को कंटिन्यू भी रख सकते हैं। इसके लिए आपको जो आपका एम्प्लॉयर है उसको लिखना होगा कि जो आप NPS में कंटिन्यू रहना चाहते हैं, ना ही आप एन्युटी लेना चाहते हैं और ना ही आप विड्रॉल करना चाहते हैं। तो उस केस में जो आपका एम्प्लॉयर होगा, उनका जो भी नोडल ऑफिसर होगा, वो आपके जो NPS के अकाउंट को गवर्नमेंट सेक्टर से ऑल इंडिया सिटीजन सेक्टर में जो शिफ्ट कर देंगे। इस तरह से आप NPS में कंटिन्यू कर पाएंगे। तो इस तरह से जो NPS का प्रीमेच्योर EXIT होता है सरकारी सेक्टर्स के लिए। Friends, thanks for watching this video. अगर आपको इस ये वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें। साथ ही इसके रिलेटेड कोई भी आपको क्वेश्चन है तो वो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें।